Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Hope आप सब लोग ठीक होंगे और स्वस्थ और मस्त होंगे। तो व्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ मैं सुबह से। तो आज मैं आपके साथ अपना मॉर्निंग रूटीन शेयर करने वाली हूँ और ये मॉर्निंग रूटीन दोबारा से एक महीने पुराना हो रहा है क्योंकि एक महीने की छुट्टियाँ पड़ी हुई थी और छुट्टियों के बाद का जॉब का मॉर्निंग रूटीन है ये। तो पहले मैंने अपने पतिदेव को चाय दे दी है, उसके बाद मैं गैस साफ़ करने लग गई थी। गैस में थोड़े काले भट्ट मैंने मिक्स किए और उसको कुकर में डाल दिया, इसको सीटी लगने के लिए छोड़ दिया है और इसमें थोड़े से आपको जो ऊपर दिख रहे हैं वो है गदरान और मैंने इसको इंडक्शन पे रख दिया क्योंकि इसको पकने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए मैंने सबसे पहले यही पकने को रख दिया है और बाकी खाना मैं नहाने के बाद बनाऊंगी। फिर मैं रूम में चली गई। अब मैं कर रही हूँ रूम की साफ़ सफाई। पहले मैंने कपड़े फोल्ड कर दिए थे और अब रूम को साफ़ करने लगी हूँ। बहुत टाइम लग जाता है घर के काम करने में, मतलब ये वीडियो तो थोड़े सात आठ मिनट का होगा, छः सात मिनट का है शायद, लेकिन मतलब इसको करने में कम से कम डेढ़ घंटा जाता है। इसलिए सुबह सुबह उजाला हुआ था लेकिन धूप नहीं आई हुई थी, तो मैं उसी समय साफ़ सफाई करने लग गई थी। फिर दोनों रूम की साफ़ सफाई उस तरफ की, पतिदेव तब तक उठ गए थे, बाहर धूप में बैठ गए थे, तो मैं अपने रूम की भी साफ़ सफाई करने लग गई थी। और पता है हमारे रूम में सुबह का बेस्ट पार्ट क्या है कि धूप सीधे अंदर ही आ जाती है। वैसे तो बाकी सब रूम में भी धूप आती है लेकिन थोड़ा लेट आती है, लेकिन जैसे ही सूरज आते हैं तो इस रूम में धूप आ जाती है। और आजकल ठंडियाँ तो, पहाड़ों की ठंडियाँ तो आपको पता ही है कितनी ज़्यादा होती है, तो यहाँ पे धूप आती है ना तो मतलब एक ऐसा हुए रहता है कि ठंडा कम लगता है धूप से। और वैसे बोलते हैं कि नए घर में ठंडा होता है, लेकिन इतना ठंडा इस घर में होता नहीं है। तो इसके बाद मैंने इस रूम में झाड़ू पोछा किया, पोछा भी लगा दिया था और उसके बाद मैं नहाने चली गई।
मैंने पूजा पाठ भी कर लिया, नहा लिया है, तो अब चलते हैं किचन में और अब करते हैं हम किचन के काम।
तो मेरी पूजा पाठ हो गई थी, मैंने नहा लिया था। उसके बाद मैं दोबारा से किचन में आ गई क्योंकि किचन में ही अब सारे काम बाकी हैं। तो सबसे पहले मैं अपने पतिदेव के लिए फ्रूट्स कट कर रही हूँ क्योंकि वो मॉर्निंग में एक्सरसाइज के साथ फ्रूट्स खाते हैं। तो सबके घर का अलग अलग रूटीन होता है। शायद मॉर्निंग जिसके घर में गाय वगैरह होती है वो सुबह गाय का काम करते हैं, जैसे मम्मी लोगों के मायके में गाय या ससुराल में गाय, तो मेरी सास लोग गाय का काम करते हैं और हमारे हुए रहते हैं घर के काम। तो पतिदेव को फ्रूट्स काट के मैंने दे दिए थे। उसके बाद दूध आ गया है और दूध आजकल आ रहा है मेरे मायके से, मतलब आजकल नहीं बहुत टाइम से मेरे मायके से ही आ रहा है दूध, दो महीने से ज़्यादा हो जाते हैं। तो मम्मी भेज रही है और तो मम्मी लोग जितनी हो सके अपने से हमेशा मेरी हेल्प करते रहते हैं। फिर मैंने दूध गर्म करने को रख दिया है और अब मैं करूँगी गैस के तड़के लगाने की तैयारी। तो यहाँ पे मैं मिर्चियों को चॉप कर ले रही हूँ, मतलब मिर्चियों को काट ले रही हूँ। उसके बाद मैं अदरक छिल ले रही हूँ और लहसुन। तो मैं इन तीन चीज़ों को ही डालूँगी, प्याज टमाटर हम नहीं डालते गैंत में। और बहुत लोग गैंत को भूज के भी बनाते, मतलब सीटी लगाते नहीं है, खाली तेल में भून लेते हैं तो वैसे भी बनाते हैं, लेकिन हम, मैं लगभग सीटी लगा के ही बनाती हूँ, क्योंकि जो ऐसे भून के बनाते हैं ना वो होता है आग में अच्छा। और इसमें मैंने पहले ही गदरायन डाल दी थी और इसमें अब जो तड़का लगेगा ना वो धुन का लगेगा। तो मैंने देखो इतनी शॉर्टकट हुई रहती ना, मेरे लिए सुबह इतनी जल्दी हुई रहती तो मैंने जैसे लहसुन छीले, लहसुन को पता है क्या किया, सिलबट्टे में नहीं ले जाके चॉपर के ऊपर ही, सिलबट्टे का पत्थर होता है ना उसी से, ये लकड़ी का चॉपर है, इसी के ऊपर मैंने इसको हल्का हल्का बारीक बना लिया है, मिर्ची, अदरक और लहसुन को। तो तेल मेरा लगभग गर्म हो गया था तो मैंने इसमें डाल दिया है धुन, और धुन थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा तो मैं इसमें डाल दूँगी जो मैं मैंने ये पेस्ट तैयार कर रखा था दरदरा, इसको मैंने इसमें डाल दिया है और कुछ ऐसा दिख रहा है, जो धुन है वो पूरी ब्राउन हो गई थी, इस तरीके से ब्राउन हो जानी चाहिए। उसके बाद मैं जो ग्रेवी है ना उसकी कंसिस्टेंसी को थोड़ा सा थिक बनाने के लिए इसमें रागी का आटा डाल रही हूँ। बहुत सारे लोग नॉर्मल आटा भी डालते हैं, बट रागी का आटा सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, इसलिए मैंने रागी का आटा डाला है और उसे हमारे यहाँ मुंडवे का आटा भी कहते हैं। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है गैंत, और गैंत को भी मैं बहुत देर पकाऊंगी, इसमें बहुत सारा पानी डाल के इसको, वैसे तो ये पूरे अच्छे से पक गए थे लेकिन और थोड़ी देर धीरे आंच में पकेंगे तो, अभी तो तेज़ हो रखी है आंच, लेकिन धीरे आंच में पकेंगे तो और ज़्यादा टेस्टी होंगे। गैस को पकाते पकाते पता है क्या हुआ, दूध रखा था ना साइड में, दूध गिर गया। और मेरे साथ हमेशा ऐसा ही होता है, जब भी मैं इस वाले में दूध रखती हूँ ना तो हमेशा मुझसे दूध गिर ही जाता है। उसके बाद यहाँ पे मैंने रात ही पालक साफ़ करके अच्छे से रख लिया था, तो मैं उसको अच्छे से चॉप कर ले रही हूँ पालक को। और अब पालक की सब्ज़ी बना देते हैं दिन के लिए, क्योंकि अभी के लिए जो खाना है वो सुबह के लिए वो तैयार है, लेकिन दिन के जो खाना है उसको पूरा अच्छे से तैयार करना है, क्योंकि पतिदेव बिना जो सूखी सब्ज़ी है उसके खाना नहीं खाते। तो पतिदेव के लिए मैं अच्छे से पालक की सब्ज़ी बना दे रही हूँ। और यहाँ पे लगातार साफ़ सफाई भी करती रही, क्योंकि मैंने यहीं पे स्लिप में ही रोटी बनाने की आदत है मुझे। तो अब मैंने वो जो सब्ज़ी है उसको उस तरफ वाले गैस में शिफ्ट कर दिया है। और देखिए जो मेरी गैस है उसको मैंने बहुत हल्की आंच में रखा हुआ है, और जो पालक है ना मैं उसको सिंपल नमक ही डाल के पकाऊंगी और उसमें कुछ नहीं डालती। तो मैंने यहाँ पे तवा भी चढ़ा दिया है और अब मैं बनाने लग जाऊंगी रोटियाँ। और पहले मैंने अच्छे से उसको साफ़ कर लिया, पहले दूसरे कपड़े से किया, फिर दूसरे कपड़े से इसको अच्छे से साफ़ कर लिया, फिर हाथ धोए और अब मेरी रोटियां बनने को तैयार हो गई हैं। फटाफट मैं सारी रोटियां बना के रख दूंगी। पतिदेव जो हैं वो मेरे से बाद में खाना खाते हैं, मुझे जाना होता है इसलिए मैं खा जाती हूँ, क्योंकि दिन में तो मुश्किल से टाइम मिलता है कि खाऊंगी नहीं खाऊंगी, इसलिए पतिदेव के लिए मैं अच्छे से रोटियां, गरम गरम रोटियां रहती हैं इसमें, इसमें बना के ढक के हॉट केस में रख दूंगी। पतिदेव दस बजे के करीब खाते हैं और मैं नौ बजे के करीब चली जाती हूँ। पहले तक तो मैं आठ ही बजे चली जाती थी क्योंकि सुबह मैं ट्यूशन पढ़ाती थी, लेकिन आजकल मैं शाम को पढ़ा रही हूँ। तो सारी रोटियाँ मैं बना लूँगी। तो बस यही होता है मॉर्निंग में। और आप लोगों का मॉर्निंग रूटीन शायद मुझसे अलग होता हो, शायद थोड़ा बहुत ऐसा ही होता होगा, किस किस का मेरे जैसा होता है कमेंट करना। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ज़रूर।
और पता है फिर इसके बाद सारी रोटियां पतिदेव के लिए बनाई, उसके बाद अपने लिए बनाई। बस दो ही लोग तो हैं, ज़्यादा रोटियां हमको बनानी नहीं होती हैं। बट हाँ, काम सब सोचते हैं दो लोग हैं तो कि थोड़ा बहुत काम होता होगा, काम उतना ही होता है। बस खाना बन चुका था, मैं खाना खा रही थी। उसके बाद मैं चली स्कूल को। Bye bye, take care.